एक लड़की अपने टीचर के ऊपर हंस रही थी क्योंकि टीचर ने बोर्ड पे कुछ गलत लिख दिया था, पर ऐसी गलती की उम्मीद उस लड़की को अपने टीचर से दोबारा नहीं थी। एक बार एक टीचर क्लास में पढ़ा रहे थे और कुछ बोर्ड पे लिख रहे थे। जो वो बोर्ड पे लिख रहे थे वो ये है, नाइन वन ज़ा सेवन, नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, नाइन नाइन ज़ा एटी वन, नाइन टेन ज़ा नाइन्टी। जब टीचर ने ये टेबल पूरी कंप्लीट कर ली तो उन्होंने पीछे मुड़ के देखा और देखा कि सारे बच्चे क्लास के उन पे हंस रहे हैं। टीचर ने बोला, ये जो मैंने लिखा है आज मैंने तुम लोगों को बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ समझाने के लिए लिखा है, ये तुम्हारी लाइफ का एक लेसन भी है। तो एक बच्चे ने खड़े होकर पूछा, सर आपने ऐसे क्यों लिखा और आप हमें क्या समझाना चाहते हैं? तो टीचर ने बोला तो टीचर ने बोला मैंने बोर्ड पे नाइन लाइनें बिल्कुल सही लिखी हैं, पर तुम में से किसी ने भी उन नाइन लाइनों के लिए मुझे अप्रिशिएट नहीं किया। मैंने सिर्फ एक लाइन गलत लिखी और तुम सब मेरा मजाक बना रहे हो। यही सेम चीज़ हम सबको रियल लाइफ में भी फेस करनी पड़ती है। मतलब हम बहुत सारे ऐसे अच्छे काम करते हैं जिन्हें लोग नहीं देखते और उनके लिए हमें शाबाशी नहीं देते, लेकिन हमारा एक गलत काम सबको दिखाई देता है और सब उस पे हमारा मजाक बनाते हैं। इसलिए हमें किसी के मजाक बनाने पे या हंसने पे अपने आप को छोटा या गलत नहीं महसूस करना चाहिए, बल्कि अपनी गलतियों को सुधारना चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए।